Assamalikum, welcome back to my channel Sitara Fashion SKR. All viewers, आज हम आपको kurta patti neck design बताएंगे। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। व्यूअर्स, आपने सिंपल कुर्ती की कटिंग कर लेनी है। उसके बाद साढ़े तीन इंच पे यहाँ से निशान लगा लें और लंबाई आपने आठ इंच पे इसकी लगा लेनी है। उसके बाद व्यूअर्स, ये जो निशान लगाया है इधर पे आप इस तरह से कट लगा लें और सेंटर में से आपने काट लेना है फ्रंट को, ठीक है। आठ इंच तक काट लें, जहाँ पे निशान लगाया है वहीं तक इस तरह से। उसके बाद व्यूअर्स आपने फैब्रिक ले लेना है और इस पे भी आपने इस तरह से डबल करना है। सबसे पहले सीधा निशान लगाना है, इस पर भी आपने साढ़े तीन इंच पे निशान लगाना है चौड़ाई का, यहाँ से भी साढ़े तीन और लंबाई आपने रखनी है साढ़े पाँच। उसके बाद आपने इसको इस तरह से देखें एक डब्बे की शक्ल बना लेनी है और व्यूअर्स गले की अच्छे से गोलाई दे लेनी है। उसके बाद इसको कट कर लेंगे। तो व्यूअर्स ये मैंने कट कर लिया है। अभी आपने इसको बिल्कुल सेंटर में से कट कर देना है। उसके बाद व्यूअर्स आपने फैब्रिक लेना है और उसके ऊपर इस तरह से आपने अलग-अलग चिपका लेना है। तो व्यूअर्स ये मैंने चिपका लिया है और नीचे वाली साइड से आपने एक एक इंच कपड़ा छोड़ देना है इजाफी। इसको भी साइड पे रख देते हैं। उसके बाद फिर से हमने फैब्रिक ले लिया है और ये हमने एक पट्टी कटिंग करी है बुकरम की। इसकी चौड़ाई है व्यूअर्स पौना इंच और इसकी लंबाई है साढ़े सत्रह इंच। इसको चिपका लेंगे इस तरह से। ये देखें, ये मैंने चिपका लिया है व्यूअर्स। उसके बाद शॉवर की मदद से हल्का हल्का सा इसके ऊपर पानी लगाएंगे और ये वाली साइड आपने जो है इस तरह से बिठानी है। ये जो कपड़ा है आपने बुकरम के ऊपर की तरफ फोल्ड कर देना है प्रेस लगा के अच्छे से। उसके बाद इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। उसके बाद व्यूअर्स आपने वापस से फैब्रिक को इसके ऊपर मोड़ना है।
और जो भी इजाफी हो वो आपने कट करना है। कपड़े को आधा आधा इंच छोड़ के बाकी कट करना है और इसको इसके अंदर की तरफ इस तरह से बिठा लेना है। पहले इसके ऊपर प्रेस लगा लें, उसके बाद व्यूअर्स इसके ऊपर हल्का हल्का सा शावर लगाएं, फिर आपने इसको अच्छे से जमा लेना है। तो व्यूअर्स ये हम kurta Patti बना रहे हैं, ये kurta Patti हमारी बन गई है। तो व्यूअर्स टाइम ज़ाया किए बगैर मशीन पे चलते हैं। आपने इसको पाँच इंच का काट लेना है यहाँ से और इसके एक साइड पे सिलाई लगा देनी है। सिलाई किनारे के ऊपर लगानी है व्यूअर्स। उसके बाद इस तरह से इसको रख लेंगे, ये दोनों किनारे एक साथ मिला के रख लेंगे और ये जो अंदर वाला कपड़ा है वो आपने नीचे से काट देना है। उसके बाद व्यूअर्स आपने फ्रंट ले लेना है और इसको आपने इस तरह से खोलना है, इसके अंदर रख लेंगे और इसको इस तरह से खोल के पट्टी को इसके नीचे से इस तरह रखेंगे। ये कपड़ा आपने तकरीबन आधा इंच इसके अंदर करना है पट्टी के अंदर और किनारे की सिलाई लगानी है। अच्छे से इसको सेट करके आपने किनारे के ऊपर सिलाई लगा के इसको बंद कर लेना है, यहाँ से निकाल दें। उसके बाद व्यूअर्स दूसरी वाली पट्टी भी हम इसी तरीके से लगाएंगे, लेकिन थोड़ा सा उसके अंदर डिफरेंट है लगाना उसको। अभी ये देखें, ये वाली जो हमने साइड छोड़ी है इसको यहाँ से इस तरह रखेंगे और इसके अंदर इसको करेंगे और इसको इस तरह से पलटा देंगे इसके ऊपर। आपने इस तरीके से देखें रखना है और किनारे की सिलाई लगानी है इसके ऊपर। जो Kameez का सेंटर है व्यूअर्स वो आपने बिल्कुल पट्टी के सेंटर में ही रखना है। अगर आप इसको आउट करेंगे तो पट्टी आपकी इधर उधर भागेगी। नीचे की तरफ से पट्टी को मैंने थोड़ा सा फोल्ड किया है, आप भी इसी तरीके से फोल्ड कर लीजिएगा। यहाँ पे नीचे आके रुक जाए और इधर से सिलाई को घुमाकर यहाँ से सिलाई को घुमाएं।
और सिलाई को ऊपर की तरफ वापस ले जाएं। ये देखें यहाँ तलक पट्टी हमारी लगी हुई है, तो हम इधर से इसको ठोका बांधेंगे। यहाँ नीचे वाली जो पट्टी है वो आधा इंच जो हम सिलाई अब लगाएंगे उसके नीचे दबनी चाहिए, ठीक है। इस तरह से इसको घुमा लेंगे और यहाँ पे हम लगाएंगे एक सिलाई पहले इस तरह, फिर वापस से सिलाई को पीछे ले जाएंगे। और यहाँ पे धागे आपने बड़े-बड़े छोड़ देने हैं, उनको नीचे की तरफ ले जाके गिठान लगा देनी है। तो ये देखें ये प्रोसेस मैंने कर लिया है व्यूअर्स। तो ये हमारी kurta Patti लग गई है। अभी व्यूअर्स ये वाला आपने बुक ये गला ले लेना है, गले को आपने इधर से फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। तो ये दोनों गलों के ऊपर मैंने लगा ली है इसी तरीके से सिलाई। अभी व्यूअर्स ये जो हमने शुरुआत में कुटका लगाया था साढ़े तीन इंच पे, वहीं से हम इसको रखेंगे ताकि हमारा गला बिल्कुल भी आउट ना हो और जो बुकरम जहाँ पे ख़त्म हो रहा है वो पट्टी के बिल्कुल सेंटर में आए। इस चीज़ को आपने अच्छे से रख लेना है गले को। उसके बाद आपने एक पिन लगा लेनी है ताकि ये इधर उधर आउट ना हो। फिर आपने बुकरम के बराबर बराबर सिलाई को चलाना है और इसको स्टिच कर लेना है। गले के हिसाब से आप इसकी गोलाई को घुमा लेंगे, सिलाई को घुमा लेंगे गले के बराबर बराबर। बहुत ही सिंपल है व्यूअर्स। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें इसी तरह की और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए। और अगर किसी ने कुछ पूछना हो तो वो हमें कमेंट्स कर सकता है, हम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द उसको जवाब दें। या आप हमें ज्वाइन लाइक फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पर, सारे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। ये देखें थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ के आपने बाकी कपड़ा कट करना है। उसके बाद आपने इस तरह से कट लगा देने हैं गले के अंदर। उसके बाद व्यूअर्स इसको रॉन्ग साइड पे पलट लेंगे। ये वाला जो इजाफी है कपड़ा इसको इस तरह से पीछे फोल्ड करेंगे और इसको रॉन्ग साइड के ऊपर इस तरह से पलटेंगे, ठीक है। तो इसी तरह से मैं दूसरे वाला भी लगा लेता हूँ जल्दी से, ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। तो ये देखें दूसरा भी मैंने लगा दिया है और कट वगैरह भी लगा लिए हैं। अभी हम इसको प्रेस से अच्छे से बिठा लेंगे।
तो व्यूअर्स ये देखें, ये मैंने अच्छे से बिठा लिया है। हमारा kurta Patti neck गला बनकर तैयार हो गया है। अगर आपको हमारी बनाई गई वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। और हमारी इस वीडियो को एक प्यारा सा दिल से लाइक कर दीजिए। तो व्यूअर्स कुछ मैंने इसकी इमेज ली है, देखिए कितना प्यारा सा लग रहा है, सिंपल सा नेक। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमको बताइएगा आपसे कैसा बना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रखिएगा अपना ख्याल, दुआओं में रखिएगा याद। अल्लाह हाफिज़।